अगर किसी और की बली चड़ा दी जाए तो भी जाया से इन मिलावट खोरों के जमीर जैसे निलाम हो गए हैं इस बाजार में शौक खरीदने के लिए आज हम इस वीडियो से खुलासा करने जा रहे हैं कि कैसे बनाये जा रहे हैं ये नकली अंडे भारत में नकली अंडा बनाने का कारोबार फलफूल रहा है यहां अंडे का दुरूनी पीला भाग याने की योक और उसका बाहरी सफेध हिस्सा याने की एग वाइट सोडियम एलगिनाइट एल्यूम जिलेटिन खाने योग कैल्शियम से तयार किया जा रहा है इतना ही नहीं इसमें पानी और खाने के योग यो रंगो को मिला कर उसे हूबहू असली अंडे की शकल दी जा रही है सबसे पहले हलके गर्म पानी यहने कि उनकोने पानी में परियाप्त मातरा में सोडियम एलगिनाइट लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला कर अंडे के सफेध आकार दे दिया जाता है इसके बाद तयार सफेध और पीले हिस्चे को कैल्शियम को राइट के साथ मिशृत कर अंडे के आकार में ढाल दिया जाता है नकली अंडे के कारोबार का ये था असली सच देखने में असली और नकली अंडे लगभग एक जैसे ही दिखते हैं इनको सिर् आपने इन चेर टिप्स को फॉलो किया तो आप पहचान लेंगे कि नकली अंडे कौन सा है और असली अंडे कौन सा है ध्यान से सुनिएगा नमबर एक नकली अंडे की सबसे पहली पहचान होगी कि इसका छिलका थोड़ा सक्त होगा हाड होगा असली अंडे के तुलना में ये थोड़ा खुरदूरा भी होगा इसके अलावा छिलके के अंदर रबर नुमा कोटिंग भी होगी नकली अंडों की पहचान करने का एक आसा यहां आपको एक और चीज देखने को मुलेगी वो यह कि नकली अंडे को फोड़ते ही उसे प्लेट में निकाल कर देखने पर इसका योग कुछ ही सकंड में पिखल कर सफेध हिससे के साथ मिलना शुरू हो वहीं असली अंडे का पीला योग तब तक नहीं पिखलता या फटता जब तक आप इसे खुद अपने हाथों से फेटेंगे नहीं नमबर तीन, अगर आप अंडे को हिला कर देखें तो असली अंडा कभी आवाज नहीं करेगा जबकि नकली अंडे को हिलाने पर आप इसके अंदर से साफ आवाज आती सुन सकते हैं नमबर चार, नकली अंडे के छिलके को जला कर देखें तो इसका प्लास्टिक कोटिंग जल जाएगा। इसके जलने से बिलकुल प्लास्टिक के जलने की बदबू जैसी स्मेल आएगी और ये धीरे धीरे आज से सिकुडता जाएगा जैसे प्लास्टिक सिकुडता है। खुले में छोड दिया जाए तो भी इनमें ना तो मक्या बिन भिन भिनैंगी और ना ही चीतियां इनमें कोई भी इंट्रस लेंगी ना ये चीतिया आएंगी इन्शे टिप्स का ध्यान रखी और चितना हो सकेäter स्बहें के साथ शेयर जरूर करें एक ही बात बोलना चाहेंगे जो लोग सोचते हैं कि किसी का नुकसान कर वो अपने घर चला लेंगे अपने शौक पूरे कर लेंगे उन्हें तो उपर वाला देगा सजा लेकिन अगर आप एक ग्रहाक एक जागरूग नागरिक के तौर पर यह जानते हुए कि इस जगा नकली जाए उनसे हम किसी दूसरी दुकान से ही ले लेते हैं अगर आपने ऐसा सोचा तो याद रखना आप भी इन मिलावट खोरों के बराबर जिम्मेदार होंगे इस जुर्म के भारत में अंडों की बहुतायत में खपत होती है अपना शरीर बनाने वालों से लेकर छोटे नन् निभाई अपना और इस वीडियो को भी भारत के हर कोने तक फैला दीजिए धन्यवाद